डियर स्टूडेंट्स आजम कलास सेक्स्ते मैथ अक्सरसाइज 12.1 का थार्ड एड फॉर्ट सम करेंगे थार्ड समय स्टूडेंट्स सी दा फीगर एड फाइड दा रेश्यो ओफ ये फीगर दे गई है इसको देखकर आमने इनका रेश्यो फाइड आउट करना है नमबर ओफ ट्राइंगल्ज टू दा नमबर ओफ सरकल्ज इनसाइड दा रेक्टेंगल ये पूरा एक रेक्टेंगल बढ़ा है इसके अंदर ये जो समाल साइज की फीगर है इसमें से हमने नमबर ओफ ट्राइंगल्ज का नमबर ओफ सरकल्ज से रेश्यो फाइड आउट करन है एपाट नंबर ओफे ट्राइंगल रेश्यो नंबर ओफ सर्कल्ज ट्राइंगल काउंट करो इसमें वन टू थरी सर्कल काउंट करो वन टू थरी रेश्यो टू किसी भी टेबल से कैंसल नहीं होता है तो ऐसे ही रही परिये बी पार्ट में नंबर ओफ स्केयर्ज तू ओल दा फिगार्ज इनसाइड दा रेक्टेंगल नंबर ओफे स्केयर्ज रेश्यो ओल दा फिगार्ज इनसाइड दा रेक्टेंगल नंबर ओफे स्केयर्ज देखो यह स्केयर है यह स्केयर है तो टू होगे और और फिगर कितनी है 1,2,3,4,5,6,7 तू रेश्यो 7 यह भी किसी टेवल पर कैंसेल नहीं होता तो ऐसे ही गएगा यह सीबाट नमबर ओप स्केयर जे नई सी, नमबर ओप सर्कल जे टू ओल दा फिगर इंसाइड दा रेक्टेंगल आबे सर्कल का निकालना नमबर ओप सर्कल जे रेश्यो ओल दा फिगर इंसाइड दा रेक्टेंगल सर्कल कितने हैं? और और फिगर कितनी हैं? सेवन तो इनका इभी रेश्यो आ गया टू रेश्यो जेवन और ये थार्ट संप्लेट और आश्टू नेट्स अभी फोर्ट संप करते हैं फोर्ट संप्लेट्स टू स्पीड और अक्तर आमीद की स्पीड का अक्तर की स्पीड से रेश्यो आमने फाइड आउट करना है अक्तर की स्पीड की स्पीड करते हैं इन अवर इक वर्टो नाइन किलो मीटर शो स्पीड ओफ आमीन इक वर्टो नाइन किलो मीटर पर आवर इसको बोलते हमें स्पीड की एक गंटे में जो डिस्टेश कावर की है वही स्पीड होती है of distance traveled by Akhtar in an hour equal to 12 km show speed of Akhtar equal to 12 km per hour अब हम इनका ratio निकालनेंगे speed of Amid ratio speed of Akhtar आमित की speed कितनी है 9 km per hour और Akhtar की है 12 km per hour km per hour से km per hour cancel हो गया 3 की table से 339, 3412 अब कर एकोवर में वाज क्वोरी 5 cm in moight करो सकी होवर का रीमाएंगे